की 26वीं बैठक का आयोजन किया गया और इस दौरान बिहार सरकार के जल संसाधन मंत्री संजय झा भी मौजूद रहे। उन्होंने बैठक के एजेंडे में कोसी हाई डैम का मुद्दा शामिल नहीं होने के बावजूद इसे उठाया। मंत्री संजय झा द्वारा यह मुद्दा उठाए जाने के बाद बैठक की अध्यक्षता कर रहे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कोसी हाई डैम के संबंध में विस्तृत जानकारी के साथ ही नागरिक समूहों के सामने कई बार यह मुद्दा उठाने की बात कही। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और मंत्री संजय झा लगातार कोशिश कर रहे हैं कि नेपाल में हाई डैम के निर्माण की दिशा में प्रगति हो। कोसी परियोजना के संबंध में भारत नेपाल समझौते पर 25 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को हस्ताक्षर किए गए थे। आपको बता देंगे, नेपाल में हाई डैम का निर्माण हो जाने से बिहार में हर साल आने वाली बाढ़ को स्थायी तौर पर नियंत्रित किया जा सकेगा और उत्तर बिहार में हर साल आने वाली बाढ़ की बड़ी तबाही को रोका जा सकेगा। जल संसाधन मंत्री संजय झा ने जून 2019 में भारत सरकार के जल शक्ति मंत्री को पत्र लिखकर हाई डैम का डीपीआर तैयार कराने का अनुरोध किया था। साथ ही अगस्त 2020 में भारत सरकार के विदेश मंत्री से मिलकर हाई डैम का डीपीआर तैयार कराने के संबंध में चर्चा की थी।
पटना में आयोजित 26वीं पूर्वी क्षेत्रीय बैठक में यहाँ पे जल संसाधन मंत्री भी शामिल हुए, जिसमें उन्होंने संजय झा ने मुद्दा उठाया कि जिस तरीके से हर साल बाढ़ की त्रासदी उत्तर बिहार के लोगों को झेलनी पड़ती है और जो कोसी और पूरा आसपास का जो इलाका है, नेपाल से जो नदियां पानी लेकर आती हैं उससे त्राहिमाम की स्थिति होती है और बाढ़ की समस्या से न सिर्फ आर्थिक नुकसान होता है बल्कि कृषि कृषि से लेकर तमाम दूसरे जो समस्या है उसका सामना भी हर वर्ष करना पड़ता है। लिहाजा जो काफ़ी लंबे समय से प्रस्तावित है कोसी हाई डैम, इसका निर्माण हो और इसके लिए केंद्र सरकार के मदद की ज़रूरत है। तो इस तरीके से जो बातें हुई इस बैठक में, उसमें ये कहा गया कि यदि हाई डैम का निर्माण हो जाता है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय मामला है, नेपाल से सहमति की ज़रूरत है, इससे न सिर्फ नदियों की आक्रामकता कम होगी बल्कि बाढ़ पे नियंत्रण होगा और बाढ़ में जो नियंत्रण के बाद यहाँ पे जो आर्थिक स्थिति है उत्तर बिहार में, खासतौर पे सीमांचल और पूरा जो तराई का इलाका है, उसमें बहुत मदद मिलेगी और इसमें केंद्र सरकार बिहार की मदद कर सकती है। तो हर सरकार जो हर साल जो एक तबाही होती है बाढ़ की स्थिति से, उससे निजात मिल पाएगी। तो लिहाजा केंद्र सरकार बिहार के इस मसले पर मदद करे और शीघ्र अतिशीघ्र नेपाल के साथ बात करके इस समस्या का समाधान में पहल करे और इससे नदी की आक्रामकता कम होगी, जो सिल्ट की समस्या है नदियों में वो दूर होगी और साथ ही साथ सिंचाई की भी समुचित व्यवस्था होगी और कई इलाके सूखे रह जाते हैं तो लिहाजा उससे भी निजात मिलेगा और इस तरीके से बिहार की स्थिति बहुत बेहतर होगी। तो संजय झा बिहार सरकार के मंत्री ने ये मांग रखी है और जो अध्यक्षता कर रहे हैं यहाँ पे अमित शाह केंद्रीय गृह मंत्री, उन्होंने कहा है कि इसका डिटेल रिपोर्ट जो है वो मुहैया कराया जाए। कैमरामैन अभिषेक।